Google Analytics के आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि custom events किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। देखिए, google analytics के अंदर पहले से कुछ प्री डिफाइंड इवेंट्स रहते हैं, जैसे कि पेज पेज व्यू हो गया, सेशन स्टार्ट हो गया या फिर क्लिक हो गया। तो इस तरह के इवेंट्स हमारे पास होते हैं, बट कई बार हमें कुछ स्पेसिफिक गोल्स के लिए इवेंट्स क्रिएट करने पड़ते हैं। स्पेसिफिक गोल्स का मतलब क्या हुआ, जैसे कि मैं ये चाहता हूँ कि मेरे पास सपोज ये एक वेबसाइट है, तो मैं चाहता हूँ कि इस पे अगर कोई फॉर्म फिल करता है तो फिर मुझे पता लगना चाहिए कि कितने इवेंट्स हुए, मतलब कितने फॉर्म फिल जैसे इवेंट्स हुए, फॉर्म सबमिशन कितने हुए। तो वो मुझे अगर एनालिटिक्स में मिल जाता है तो मुझे पता चलता है कि जो मेरे विजिटर्स हैं वो लीड्स में कन्वर्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो इसी तरह के काफ़ी सारे जो ट्रैकिंग हो सकती है, जिसको आप कन्वर्जन भी कह सकते हैं, उसको करने के लिए हम custom events या जो है हमारे खुद के इवेंट्स जो है उनको क्रिएट करते हैं। तो वो किस तरह से क्रिएट करने हैं ये मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप एनालिटिक्स पे आ जाएंगे। तो एनालिटिक्स के अंदर, इसके अंदर आपको सेटिंग वाले टैब में चले जाना है। सेटिंग वाले टैब के अंदर आप यहाँ पर जो ऑप्शन हमको मिलने वाला है डाटा डिस्प्ले, इस पर क्लिक करेंगे और डाटा डिस्प्ले के अंदर इवेंट्स नाम का जो है टैब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आ, कुछ इवेंट्स को आप की इवेंट्स मार्क कर सकते हैं, जैसे कि ये परचेज एक इवेंट है, तो ये की इवेंट्स जो है आ, बना हुआ है और इसको आप अनमार्क भी नहीं कर सकते। और इसके अंदर कुछ रिसेंट इवेंट्स हमारे पास यहाँ पर आ जाते हैं। अभी ये कुछ इवेंट्स एक्स्ट्रा हैं, जैसे कि यहाँ पर फॉर्म सबमिशन, फॉर्म सबमिट, तो ये आ, कुछ हमने एक्स्ट्रा इवेंट्स अभी बनाए थे। तो हालांकि आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो है पाँच सात इवेंट्स, सात इवेंट्स इसके अंदर मिल जाते हैं, ठीक है। तो अभी कस्टम इवेंट हम किस तरह से बना सकते हैं, कस्टम इवेंट बनाने के लिए आपको क्रिएट इवेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आप उस इवेंट का नाम फिल कर सकते हैं। अभी इसके अंदर थोड़ा सा इंटरफेस में चेंज हुआ है, जैसे यहाँ पर अगर मैं मान लूँ एक मुझे इवेंट बनाना है, जैसे कि मुझे कॉन्टैक्ट फॉर्म सबमिशन का इवेंट बनाना है, तो मैं यहाँ पर बनाता हूँ कॉन्टैक्ट फॉर्म और सबमिशन। तो ये मैंने यहाँ पर इसका नाम रख दिया, ठीक है। अभी यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो अगर आप डिफ़ॉल्ट वाले ऑप्शन पे जाते हैं तो आपको दो ही ऑप्शन मिलने वाले हैं, पेज व्यू और फॉर्म सबमिट, ठीक है। तो फॉर्म सबमिट के अंदर जाकर, हालांकि आप फॉर्म सबमिशन वाला जो हमारा, क्योंकि ये कॉन्टैक्ट फॉर्म एक फॉर्म टाइप का इवेंट ही है, तो इस तरह से भी आप बना सकते हैं। बट हम इसके अंदर थोड़े से एडवांस ऑप्शन को देखने वाले हैं, वो किस तरह से हैं। एडवांस कुछ नहीं है, हमें स्पेसिफिकली बस ये डिफाइन करना है कि अगर उसकी जगह कुछ और भी हो तो वो कैसे हमको काम करना है उसके ऊपर। तो आपको सिंपली यहाँ पर व्यू मोर ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप व्यू मोर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक अलग इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पर आ, ये जो हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म है, इस कॉन्टैक्ट फॉर्म को जब मैं फिल करूंगा तो मुझे यहाँ पर एक थैंक यू पेज मिल जाएगा। मैं वो आपको यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ। तो इस पेज को हम यहाँ पर ओपन करते हैं और यहाँ पर हम इसको थैंक यू पेज को ओपन कर लेते हैं। तो ये हमारा थैंक यू पेज है। तो जब भी कोई फॉर्म फिल करेगा तो ये वाले फॉर्म पे वो रीडायरेक्ट हो जाएगा।
तो आपके फॉर्म के अंदर ये ऑप्शन आपको जरूर मिलेगा। ये डब्ल्यू पी फॉर्म से ये फॉर्म क्रिएट किया गया है तो उसके अंदर ये ऑप्शन हमें मिल जाता है, राइट। तो अब हम आते हैं वापस किस तरह से क्रिएट करना है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये जो है event name equals to page view, तो ये आपका डिफॉल्ट रहने वाला है, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि जो हमारा हम यहाँ पर जो इवेंट परफॉर्म करने वाले हैं जिससे हमारा थैंक यू पेज ओपन होगा वो किस तरह का इवेंट है। तो पहले एक प्री डिफाइंड इवेंट आप इसके अंदर रहता है पेज व्यू, और दूसरा जो इवेंट है पेज की लोकेशन, वो यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी फिलहाल ये पैरामीटर क्या है, पेज का लोकेशन है, और यहाँ पर आपको कंटेन्स में जाकर कंटेन्स या इग्नोर केस कर सकते हैं या सिंपली कंटेन भी कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पर जो ये ये चीज़ चाहिए, मुझे क्या चाहिए, थैंक यू चाहिए, मतलब उसके यूआरएल के अंदर या पेज की लोकेशन जो है वो उसके अंदर थैंक यू होना चाहिए, ठीक है। ये वाला लास्ट वाला ये मैं हटा भी सकता हूँ और ये आप रहना दे, रहने दे सकते हो, ये तो होने ही वाला है, ठीक है। तो थैंक यू हमारा उस यूआरएल के अंदर होना चाहिए, मतलब आपके यूआरएल का ये जो लास्ट वाला पार्ट है इसको आप कॉपी कर लें, इसको कंप्लीट भी कर सकते हैं, इसमें भी कोई इशू नहीं आने वाला है, ठीक है। तो ये एक कंडीशन होगी, मतलब अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल होती हैं तो वो हमारा एक इवेंट काउंट होगा। अब हम इसको सेव कर लेते हैं, तो ये हमारा जो है कॉन्टैक्ट फॉर्म सबमिशन इवेंट जो है वो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर अभी हमारा कोई और चेंजेस नहीं है, तो इस पे हम एक बार क्रिएट पे क्लिक कर देते हैं, तो ये हमारा इवेंट जो है क्रिएट हो गया। अभी यहाँ पर आपको ये हो सकता है ना देखने को मिले, तो इसके लिए आप कस्टम कॉन्फ़िगरेशन में कस्टमाइज इवेंट पे चले जाएं और वहाँ पर आपको ये जो नया जो आपने इवेंट क्रिएट किया है वो मिल जाएगा। तो अब ये इवेंट काम कैसे करेगा, जैसे कि मैं इस कॉन्टैक्ट फॉर्म पे हूँ तो मैं यहाँ पर इसको फिल कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर कोई भी नेम एक बार फिल कर लेता हूँ, जैसे A B C at the rate Gmail dot com, और सब्जेक्ट हम इन्फो लिख देते हैं, this is demo message to check event. तो ये हमने यहाँ पर फिल कर दिया। अब हम सेंड मैसेज पे क्लिक करते हैं, तो सेंड मैसेज पे क्लिक करने पे ये हमारा थैंक यू पेज यहाँ पर आ चुका है। तो अब हमें ये चेक करना है कि क्या हमारा ये इवेंट यहाँ पर आया है या नहीं आया है। तो हालांकि कई बार ये इवेंट आपके उसमें पॉपुलेट होने में काफ़ी टाइम लग सकता है, बट रियल टाइम जो रिपोर्ट है वहाँ पर इस आप इवेंट को देख सकते हैं। तो अभी जो हमने इवेंट क्रिएट किया वो बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से हमने क्रिएट किया, सिंपली हमने उसके अंदर यूआरएल जो है वो पेस्ट किया है। तो हम सबसे पहले रियल टाइम ओवरव्यू में चले जाते हैं और रियल टाइम ओवरव्यू के अंदर यहाँ पर आपको इवेंट्स के अंदर भी ये डेटा जो है वो मिल जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर इवेंट पे नहीं आ रहा है, तो मैं एक बार इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये रियल टाइम ओवरव्यू, जो रियल टाइम ओवरव्यू है उसके अंदर हमारा जो कॉन्टैक्ट फॉर्म सबमिशन वाला जो इवेंट है वो आ चुका है। हालांकि इसको आने में थोड़ा टाइम लगा है और इस लिस्ट में ये अभी तक नहीं आया, तो ये थोड़ी देर में अपडेट हो जाएगा, आधे घंटे एक घंटे तक ये अपडेट हो जाता है। तो थोड़ा सा ये डिलेड है, बट ये आपको पर्टिकुलर जो रिपोर्ट है वो इवेंट जो है वो आपको काउंट जरूर देता है। तो हालांकि एनालिटिक्स के अंदर आपको पेज का जो नंबर है वो तो दिख रहा है, बट यहाँ पर भी इवेंट आने में थोड़ा सा टाइम लगा है। तो ये हो सकता है आपकी वेबसाइट के साथ भी हो इवेंट बनाने के बाद। तो ये था कस्टम इवेंट किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी जो है मैंने बहुत ही सिंप्लीफाइड मेथड यूज़ किया था सिंपल इसके अंदर क्रिएट करने का। अब आप जीटीएम की हेल्प से भी जो है ये इवेंट को क्रिएट कर सकते हैं। उसकी ज़रूरत हमें कुछ अलग-अलग केसेस के अंदर पड़ती है, जैसे कि यहाँ पर तो हमारे पास एक सिंपल यूआरएल हमारे पास अवेलेबल था तो हमने वो यूआरएल एंटर कर दिया। तो कुछ और केसेस भी हो सकते हैं जहाँ पर हमें कुछ इस तरह के इवेंट क्रिएट करने पड़ सकते हैं जहाँ पर हमारे पास एक सिंप्लीफाइड यूआरएल अवेलेबल ना हो। तो उन केसेस के लिए किस तरह से आप जीटीएम का यूज़ कर सकते हैं और ये वाला भी ऑप्शन कैसे आप जीटीएम के अंदर बना सकते हैं, तो वो सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।